नमस्कार स्वाकत है आपका सभाचार एक्स्प्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा बड़ी खबर भारतिय वायू सेना की ताकत में और अधिक इजाफा होने वाला है आपको बता दे कि भारत सरकार चीन और पाकिस्तान जैसे पडोसी देशों के साथ जारी तनाव के बीच देश की सेनाव को और ताकतवर बनाने में जुटी है इसी कड़ी में तीन राफेल लडाकू विमानों की खेप आज फ्रांस से बिना रुखे भारत के अंबाला एर बेस पर लैंड करेंगे बताया जा रहा है कि तीन राफेल लडाकू विमान आज शाम अंबाला की एर बेस पर लैंड करेंगे यहां आपको यह भी बता दे कि यह तीनों विमान फ्रांस से भारत की दूरी बिना रुखे तै करेंगे इसके लिए संयुक्त अरब अमिरात के आसमान में ही तीनों विमानों में उडान के दोरान ही इंदन भरा जाएगा बताया तो यह भी जा रहा है कि भारतिय वायू सेना की एक टीम तीन राफेल को अंबाला लाने के लिए पहले ही फ्रांस पोच गई थी तीन राफेल विमान बोर्ड डोक्स में मेरी गनौक एयर बेस से 31 मार्च की सुभ है साथ बजे उडान भरेंगे और बुद्वार शाम साथ बजे के करीब अमबाला में लेंड करेंगे नौ विमानों का अगला जथा अप्रेल में भारत आएगा इन में से पांच विमानों को उत्री बंगाल में हाशी मारा एयर बेस पर तैनात किया जाएगा आपको बता दें कि भारत ने फ्रांस सरकार के साथ सितंबर 2016 में 36 राफेल लडाकू विमान खरीदने के लिए 69,000 करोड रुपई का रक्षा सोधा किया था फ्रांस के कंपनी दसा एवेशन से पांच राफेल विमानों का पहला बेड़ा 28 जुलाई को भारत पहुचा था इस बेड़े ने फ्रांस से उडान भरने के बाद सयुक्त अरब अमीरात में हार्ट किया था यहां उसने इंदन भरा था राफेल के पहले बेड़े को जब वायू सेना में शामिल किया गया था तब रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने इसे एक गेम चेंजर करार दिया था उनका दावा था कि राफेल के साथ वायू सेना ने तक्नीकी स्तर पर बड़त हासिल कर ली है राफेल नविंतम हतियारों और सुपीरियर सेंसर से लेस लडाकों विमान है गोरतलव है कि भारती वायू सेना के अमबाला स्थित गोल्जन एरो स्क्वार्डन ने जुलाई 2020 औ है लडाकों विमानों को पहले ही वायूसेरा में शामिल कर लिया गया है इन्हें लडाक सीमा पर तैनात किया गया है महीं भारत में फ्रांसे से दोत इमेन्युल लेनिंग ने कहा है कि करोना के बावजूद 2022 तक तेह समय में सारे लडाकों विमान भारत को सोब दिये जाएँगे उन्होंने कहा कि यह हमारे लिए गर्व की बात है कि करोना के बावजूद हम भारत को तेह समय और उससे पहले राफल सोबने फ्रास की साफ्रान मिलिटरी एयर क्राफ्ट इंजिनों के सयुक्त विकास में भी रूची दिखा रही है राफेल लडाकु विमानों में ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुख करें